नमस्कार, Money Guru की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ स्वाति रायना। बढ़ती महंगाई और उस पर नियंत्रण पाने के लिए ब्याज दरों में लगातार बढ़ोतरी से दुनिया के कई देशों की अर्थव्यवस्था प्रभावित हो रही है और नतीजतन एक ग्लोबल यानी वैश्विक मंदी के आसार नजर आ रहे हैं। चूंकि मंदी का सीधा असर देश की इकोनॉमी पर पड़ता है, इसलिए शेयर बाजार समेत अन्य क्लास में, एसेट क्लास में निवेश प्रभावित होता है। ऐसे में आम निवेशकों के मन में सवाल ये है कि आखिर इस वक्त में सुरक्षा के लिहाज से निवेश कहाँ किया जाए, और इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान हैं, Prathiba Girish Founder Finwise और Sushil Jain का भी हम स्वागत करते हैं, Founder पर्सनल सीएफओ कंसल्टेंट से। प्रतिभा और सुशील जी, आप दोनों का बहुत स्वागत हम करते हैं आज के इस शो में। जैसा कि संकेत मिल रहे हैं, जिस तरीके से जो एक कहते हैं ना माहौल बन रहा है, वो यही कहता है कि जो देश की बड़ी-बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हैं, हम यूएस की बात कर रहे हैं, यूरोप की बात कर रहे हैं, यूके की बात कर रहे हैं, वो आ, मंदी की चपेट में आ सकते हैं बहुत जल्द और उसके संकेत भी साफ मिल पा रहे हैं। लेकिन हम ये समझना चाहते हैं कि भारत कहां पर स्टैंड करता है इस पूरे मौके में और कैसे मंदी में भी मौका फिलहाल हमारी अर्थव्यवस्था यहां पर तलाश सकती है। प्रतिभा, मैं आपसे शुरुआत करूंगी।
Recession की तो बहुत बात हो रही है, लेकिन अगर आप हम देखेंगे कि डेवलप्ड इकोनॉमी में recession ऑन द वे है, अभी आएगा, कहीं कहीं पे recession ऑलरेडी हो गया है, लेकिन हम डेवलपिंग इकोनॉमी है, हमारा recession शायद नहीं होगा, अभी तक तो ऐसा कोई इंडिकेशन नहीं है। लेकिन अगर ग्लोबली recession होगा उसका कुछ तो इम्पैक्ट हमारे पे, हमारे इकोनॉमी पे, पे आए, आएगा। इसके लिए हमको थोड़ा पैनिक नहीं करना है कि हमारे यहाँ recession नहीं है, लेकिन उसका रिजल्टेंट इधर क्या होने वाला है। recession का क्या मतलब है कि दो कंसेक्यूटिव क्वार्टर्स में जीडीपी अगर नेगेटिव है तो recession माना जाता है, तो हमारा तो नहीं होने वाला है, लेकिन हमारे एक्सपोर्ट्स, you know exports थोड़ा कॉन्ट्रैक्ट होगा और वो सेक्टर्स में हमें इन्वेस्ट नहीं करना है। अगर हम अपना बेसिक्स ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग बराबर से करेंगे, ये मंदी में भी हम लोग अच्छी तरह से अपना गोल्स की तरफ आगे बढ़ सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल। और सुशील जी, आ, हम कहते हैं कि यूजुअली जो हमारा पोर्टफोलियो है वो ऐसे किसी भी तरीके के अनसर्टेन सिचुएशन से आ, दूर रहना चाहिए, मतलब कहते हैं ना मंदी प्रूफ पोर्टफोलियो। तो मंदी प्रूफ पोर्टफोलियो किसी को अगर इस वक्त इस मौके पर बनाना है तो उसको बनाने के तरीके क्या है, मतलब क्या स्टेप्स अभी लेने चाहिए?
देखिए, पोर्टफोलियो का अगर मंदी प्रूफ बनाना है तो हमारे का एसेट एलोकेशन की थ्योरी को पूरा फॉलो करना चाहिए। और जब आप फाइनेंशियल प्लान बनाते हो अपना, तो उसमें आपका डेट और इक्विटी का उसमें बताया जाता है कि आपका रिस्क एपेटाइट के हिसाब से कितना होना चाहिए। अगर उस Strategy को आप फॉलो करते रहेंगे तो मार्केट जब ऊपर भी जाएगा तो भी आपका एसेट एलोकेशन अगर रीबैलेंसिंग आप कर लेते हो तो आप उसको थोड़ा सा सेफर साइड में आ सकते हो आप। तो मंदी में यह है कि जब जैसे ही मार्केट नीचे जाता है तो आपको अपॉर्चुनिटीज मिलती है, तो आपको एक्टिवली मैनेज्ड फंड्स में आपको जाना चाहिए, जहाँ पे फंड मैनेजर आपके लिए एक्टिवली उसको आपके फंड को मैनेज करें और मार्केट के सिचुएशन के हिसाब से आपका पोर्टफोलियो का चेंजेस करता रहे। जी।
हम्म ओके और पोर्टफोलियो में किस तरीके के बदलाव करने की जरूरत है ऐसे समय में प्रतिभा, ये मैं आपसे जानना चाहती हूँ। एसेट एलोकेशन का यहाँ पर जिक्र किया सुशील जी ने, डेफिनेटली ऐसे टाइम पे एसेट एलोकेशन किस किस क्लास में, किस एसेट क्लास में कितना एलोकेशन होना चाहिए समझना बेहद जरूरी है। उसके अलावा एक पोर्टफोलियो, एक पूरी जो प्रॉपर पोर्टफोलियो प्लानिंग होती है उसमें क्या बदलाव करें और क्या बदलाव नहीं करना चाहिए ऐसे टाइम पर, अगर अपने आप को प्रिपेयर्ड रहना है किसी भी अनसर्टन टाइम के लिए तो।
हर टाइम में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने एक पोर्टफोलियो बनाया है तो टाइमली उसको रिव्यू करें, और ये टाइम में और भी जरूरी हो सकता है, हो जाता है कि आप टाइमली उसको रिव्यू करें कि आपका पोर्टफोलियो आपके जो गोल्स है, लक्ष्य है, उसके हिसाब से है कि नहीं है। और अगर कहीं पे आपका एसेट एलोकेशन थोड़ा ऊपर नीचे गया है, कोई एसेट क्लास ने अभी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया तो आपका एलोकेशन उसमें ज्यादा हो गया, तो वो आप रीबैलेंस करें। आपके पोर्टफोलियो में ये देखें कि कोई मतलब मार्केट के हिसाब से लगार्ड्स जो भी है, मार्केट जो इंडेक्स है उससे भी कम अगर रिटर्न दे रहा है, कंसेक्यूटिवली दे रहा है, रोलिंग रिटर्न्स है, तो you get rid of those laggards. उसका पैसा अगर आप रखेंगे तो अगर मार्केट में अपॉर्चुनिटी आएगा फ्यूचर में तो वो इन्वेस्ट करने में आपको आसान पड़ जाएगा। तो एक एसेट पोर्टफोलियो चेक करें आपके गोल के हिसाब से है कि नहीं, रीबैलेंस करें और get rid of all the laggards that should stand you in good stead.
Okay okay, review करना और रीबैलेंस करना इस टाइम पे बेहद जरूरी है कि आपको पोर्टफोलियो में किन चीजों की जरूरत है और क्या इस वक्त आपके जरूरत के हिसाब से नहीं है, उसको रिव्यू करने आ, करने की बात करते हैं, उसको उसको कहते हैं कि आपको कैसे पोर्टफोलियो रिव्यू करना है और उसको रीबैलेंस करें अगर आपका एसेट एलोकेशन बिगड़ गया है तो। इस पर चर्चा आगे भी जारी रखेंगे। हमारे साथ एक दर्शक है, उनसे जरा बात करते हैं। ए के सिंह इस वक्त हमारे साथ हैं। आ, स्वागत करते हैं सर आपका हमारे शो में। बताइए, आपने अपना सवाल हमें भेजा था अपने पोर्टफोलियो प्लानिंग का। मैं आपसे थोड़ा सा और डिटेल में समझना चाहती हूँ कि आप 47 इयर्स के हैं अभी, तो आपने जो अपना ये पोर्टफोलियो बनाया है, कितने सालों से आप इन फंड्स में निवेश कर रहे हैं और आपका फाइनल लक्ष्य है क्या?
Actually hi good evening everyone.
मेरा अगर आप देखेंगे उसमें मैंने मेंशन किया है कितने ईयर से मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ उसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
हेलो
हम्म। सुन पा रहे हैं?
हेलो मेरी आवाज़ आ रही है?
हम्म।
हाँ तो मैंने उसमें मैंने उसमें मेंशन किया है कि मैं ऑलमोस्ट नो सारे फंड्स में फोर फाइव ईयर से नो इन्वेस्ट कर रहा हूँ।
जी जी आ रही है, पूछिए।
अब मेरा दो यानी क्वेश्चन है कि पहला तो कि मेरे जो फंड सिलेक्शन है वो सही है या उसमें कुछ चेंज करना है? Okay to achieve my two crore no two two point five crore लक्ष्य in no next eight to ten years और उसमें मुझे कितना और इन्वेस्ट करना चाहिए?
हम्म ठीक है। हम्म। हम्म।
तो दो ही सवाल है कि जो मेरा अभी एग्जिस्टिंग सिलेक्शन है उसमें क्या चेंज करूँ या क्या नो उसमें मुझे करना है और कितना और एसआईपी बढ़ाना है जो मेरा लक्ष्य है next no eight to ten years में अचीव करने के लिए।
ओके तो हाँ। हाँ। ओके एक दो चीजें मुझे क्लियर कर दीजिए, फिर मैं आपका जो सवाल है अपने एक्सपर्ट की तरफ बढ़ाती हूँ आगे। सिंह साहब ये बताइए, आठ साल में ढाई करोड़ आपको कौन से लक्ष्य के लिए चाहिए होंगे?
एक मेरा यानी अपना खुद नो दिल्ली में एक मुझे अच्छे एरिया में मकान लेना है उसके लिए और मेरा आगे कुछ बच्चों का एजुकेशन के लिए है।
हम्म। हम्म ओके तो आप आठ साल के बाद आपके सारे जो प्लान्स हैं, फाइनेंशियल गोल्स हैं, क्या इकट्ठे आ रहे हैं? ये समझना बेहद जरूरी है ए के सिंह जी।
तो नहीं है मेरा
रीजन बीइंग क्या आपके बच्चों की माने, हाँ जी हम्म
बच्चों का ये है कि next no six seven years में होगा, लेकिन मैं उसको दूसरे एंगल से देख रहा था कि अगर इमरजेंसी लगी तो मैं आ, मेरे और भी कोई ऑप्शन है उनसे कवर करूँगा, फिर दो साल के बाद यहाँ से उसको क्लियर कर दूँगा, ऐसा है।
हाँ। ओके आपने अपने पोर्टफोलियो की प्लानिंग की है, आप बेहतर ढंग से समझते हैं कि आप फंड कहाँ से कौन सा फंड लेना चाह रहे हैं। आ, दूसरा एक और छोटा सवाल, फिर मैं प्रतिभा से पूछूँगी आपके सवाल का जवाब। आपने एक ही फंड हाउस के बहुत सारे फंड्स लिए हुए हैं, जैसा हम अपने पोर्टफोलियो में देख पा रहे हैं, कोई खास रीजन इसका, या आपको किसी ने कहा कि अगर आपने एबीसीएल का फंड लिया है तो एबीसीएल की और फंड लीजिए, या एचडीएफसी का लिया है तो एचडीएफसी के लीजिए?
बस ऐसे ही नो जब मैंने बहुत या जब मैंने शुरुआत किया था, जब शुरुआत किया था उसी समय किसी ने मुझे गाइड किया था, तो based on their advice just I started.
हम्म okay
या
ठीक है, ऑल राइट। चलिए अब प्रतिभा, अब इनका सवाल आपने अच्छे से जाना समझा, इनका टारगेट क्या है और इनके फंड सिलेक्ट करने के पीछे फिलॉसफी क्या है, अब आप अपनी राय दीजिए।
आपका जो पोर्टफोलियो है ना वो काफी अग्रेसिव है। आज के तारीख में only 38% is in large cap, the remaining is completely in mid and small cap. That's number one. Number two, आपका कॉन्सेंट्रेशन रिस्क बहुत ज्यादा है क्योंकि एक ही फंड में आज तक आपने जो इकट्ठा किया है आपका 32% of your fund, of your corpus is in one single fund. So ये दोनों को करेक्ट करना जरूरी है। हमारा सुझाव ये होगा कि आप एक एलोकेशन बनाएं कि लार्ज कैप में ट्वेंटी परसेंट रखेंगे, मिड और स्मॉल कैप में फिफ्टीन परसेंट ईच, मतलब थर्टी परसेंट मिड और स्मॉल कैप में रखेंगे, बाकी टैक्स सेवर में ट्वेंटी परसेंट रखेंगे और बाकी जो बचा है वो फ्लेक्सी कैप में रखेंगे। ये आपके लिए अच्छा होगा। जहां तक आपके फंड्स का सवाल है, आप आपके जो फंड्स में से Axis long term equity fund जो है और H D F C mid cap में आप अपना एस I P बनाए रखें। बाकी जो फंड्स है उसमें जो आपने ऑलरेडी इकट्ठा किया हुआ रकम है उसको रहने दीजिए, होल्ड कीजिए और नया एस I P चालू कर सकते हैं आप कैनरा रोबेको फंड में, PP Canara Robeco blue chip equity, PPFAS flexi cap, Mirae asset tax saver, Invesco contra, Axis mid cap और एक्सिस स्मॉल कैप, ये फंड्स में से आप चूज कर सकते हैं। टेन को कम करके आप सेवन टू एट फंड्स रखेंगे तो आपको मॉनिटर करना भी आप, आपके लिए आसान पड़ेगा। जहां तक आपको रकम इकट्ठा करना है 2.5 करोड़ का, आप तो पांच साल से कहीं कभी चार साल से कभी छह साल से इकट्ठा जो कर रहे हैं वो अभी तक तो forty, forty one crore, forty one lakhs हुआ होगा आपका पोर्टफोलियो एट ट्वेल्व परसेंट रिटर्न्स। इसी को अगर आप टच नहीं करेंगे, कंटिन्यू करेंगे और ट्वेल्व परसेंट रिटर्न्स आगे भी मिलेगा तो आपका वो वन करोड़ हो जाएगा। और जो फिफ्टी वन थाउजेंड का एस I P कर रहे हैं वो आठ साल में आपका 83 करोड़ हो जाएगा। तो आपको जो डेफिसिट है ना वो 65, 67 लैक्स के डेफिसिट होगा आपके जो रकम चाहिए 2.5 लैक्स। उसके लिए दो तरीके हैं, या तो आप 41,000 का एस I P start करें और उसी पे लगे रहे पिछले अगले आठ साल तक, या फिर आप 31, 32,000 से स्टार्ट करें और 10% हर साल बढ़ाते रहे। दोनों तरीके से आप 2.5 करोड़ का लक्ष्य पालेंगे।
ओके, तो ए के सिंह जी आप डेफिनेटली सुन पा रहे होंगे, या तो आपको अपनी एसआईपी अमाउंट अभी एक साथ बढ़ानी पड़ेगी जो बेस आपका अमाउंट है, या फिर आप उसको धीरे धीरे करके बढ़ाइए थ्रू स्टेप अप एसआईपी, मतलब हर साल 10-10 15% आप उसको बढ़ाते रहिए तो आप अपने इस लक्ष्य की तरफ पॉजिटिवली बढ़ पाएंगे। कुछ चेंजेस बताए हैं प्रतिभा ने, उसका ख्याल जरूर रखिएगा। बहुत शुभकामनाएं आपको। अ, सुशील जी, अ, हम क्योंकि यहाँ पर, अ, मंदी मार, यहाँ पे महंगाई मार पोर्टफोलियो की बात कर रहे हैं और हमें ये भी मालूम है कि इंडिया की ग्रोथ स्टोरी है एक अलग, और, अ, हम एक बेहतर और अलग ढंग से एज इकोनॉमी आगे बढ़ रहे हैं। अब लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर है, जो आसपास जो हो रहा है उनके, अ, वो, अ, उसको समझते हैं कि कहीं खतरे की घंटी तो नहीं है, तो हमारा अब दायित्व बनता है कि हम उनको बताएं कि उनको सही, अ, अभी स्टेप लेना क्या है। तो अभी इस टाइम पर निवेश करने की कहां पर जरूरत है, ये मैं आपसे समझना चाहूंगी। अगर हम आगे आने वाले एक या डेढ़ या दो साल की बात करें, ड्यूरिंग अगर ये चैलेंजिंग टाइम हमारे सामने अगर आने वाला है ग्लोबली।
जी, अगर हम डेढ़ दो साल की बात करें तो हमारे को इस टाइम पे थोड़ा सा डेट के साइड में थोड़ा सा आना शिफ्ट कर लेना चाहिए अगर आप कंजर्वेटिव या मॉडरेट investors हैं।
और स्पेशली अगर आपका कोई गोल आ रहा है इन नेक्स्ट दो सालों में तो आपको वो गोल की जो फंड है वो आपको थोड़ा सेफ साइड में आ जाना चाहिए, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में आ जाना चाहिए। और इसके अलावा आप कैश में कुछ होल्ड करके रख सकते हैं, in the form of saving account में या एफडीज में आप रख सकते हैं, क्योंकि अभी लगभग छः सात परसेंट का एफडी रिटर्न्स भी आ रहे हैं। तो अगर आपके पास कैश होल्ड रहेगा तो मार्केट में जब डिप आएगा तो आपके पास अपॉर्चुनिटी रहेगी बाय करने की। तो अगर आप मॉडरेट है और कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं और डेढ़ दो साल को ही होराइजन लेके चल रहे हैं तो आपको थोड़ा सा डेट पार्ट्स में एलोकेशन थोड़ा सा बढ़ा लेना चाहिए। इक्विटी में जो अभी तक आया है उसका थोड़ा प्रॉफिट बुक करके सेफर साइड में आप जाइए, और अगर आप एस I P चल रही है आपकी तो उसको आप कंटिन्यू कर सकते हैं।
ओके, और प्रतिभा, आपकी तरफ से कौन से ऑप्शंस होंगे अभी inflation प्रूफ investment के, या फिर अगले दो से तीन साल में अगर किसी को अभी अभी इन्वेस्ट करना है तो कहां पर निवेश के मौके?
आमतौर पे तो हम बताते हैं कि inflation प्रूफ तो इक्विटी होता है, वो तो लॉन्ग टर्म में, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म में देख रहे हैं, I think debt is in a very sweet spot. आज की तारीख में बिना कोई क्रेडिट रिस्क के गवर्नमेंट बॉन्ड्स, एसडीएल्स में आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल रहा है, seven, seven point two, seven point five तक रिटर्न्स मिल रहा है। और इसमें आपको सबसे बड़ा एडवांटेज है कि आपका टैक्स भी कम लगेगा अगर आप तीन साल तक इसको होल्ड करेंगे। तो डेट में आपको सीरियसली देखना चाहिए कि डेट का एलोकेशन क्या है। इससे क्या होगा, अगर आप डेट एलोकेशन बढ़ाएंगे, अगर डाउन टर्न आया भी तो आपका ओवरऑल पोर्टफोलियो बेटर रहेगा मार्केट से, क्योंकि आपका डेट एलोकेशन से आपको अच्छा आ रहा है। नंबर वन। नंबर टू, अगर आ-, आज की तारीख में रेट हाइक साइकिल तो काफी हो चुका है, अगर आप लॉन्गिश मीडियम टर्म के लिए देखें, थ्री टू फाइव इयर्स के लिए, ये भी हो सकता है कि ये साइकिल टर्न करे और आपको मार्क टू मार्केट प्रॉफिट्स भी मिलेगा। एक्रूवल तो मिलेगा ही, टारगेट मैच्योरिटी फंड्स है, आपको डेफिनेटली एक्रूवल मिलेगा ही, मार्क टू मार्केट भी मिलने का चांसेस है। Debt is a good option right now.
Okay, और सुशील जी, ऐसे मौके पर क्या नहीं करना चाहिए या क्या करने से, कैसे कदम उठाने से अभी बचना है किसी को?
देखिए, इस टाइम पे आपका अगर जैसे कि मैंने कहा आपका अगर पोर्टफोलियो है तो रीएलोकेट करके थोड़ा सा पोर्टफोलियो पे ध्यान देना चाहिए। रिव्यू का टाइम है ये, आप अपने एडवाइजर्स के साथ बैठ के इसको रिव्यू कीजिए सबसे पहला। दूसरा, कोई आप ये पैनिक में आके कि मार्केट में कुछ recession आएगा और इसलिए आपका जो एसआईपी चल रहे हैं या लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए जो investment है, आपका निवेश है, उसको आपको स्टॉप नहीं करना चाहिए, उसको कैरी ऑन करना चाहिए, क्योंकि मार्केट जब भी recession पे जाती है वापस बाउंस बैक भी करती है। और आपने पीछे देखा भी है, हमने कई ऐसे फेजेस आए 2008 में, 2000 में, और इवन कोविड के टाइम पे भी मार्केट काफी नीचे गई थी और फिर रिटर्न आई है। तो आपका अगर लॉन्ग टर्म होराइजन है तो आपका निवेश जो एस I Ps के थ्रू हो रहे हैं वो तो कंटिन्यू रखिए आप।
और आपका अपना कैश फ्लो को एक ये आप जरूर देख सकते हैं कि आप कोई एडिशनल इस टाइम पे कोई लाइबिलिटीज ना लें, कोई बहुत ज़्यादा एग्रेसिव लोन्स ना लें जिनकी ईएमआई पे करने में आपको दिक्कत हो सके अगर recession के टाइम पे, क्योंकि recession में कई चीज़ें होती है, आपकी जॉब वगैरह पे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो आपको वहाँ पे थोड़ा सेफर साइड जाना चाहिए और पैनिक नहीं होना है, ओवर रिएक्ट नहीं करना है कि recession हो रही है तो बहुत कुछ हो जाएगा, वो वापस रिकवर होगा अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो कोई जरूरत नहीं है पैनिक करने की।
ओके, तो पैनिक का ना करें और निवेश जारी रखें। ये एक बहुत एज ओल्ड फॉर्मूला है जो हमारे तमाम जो Experts हैं ऐसे किसी भी अनसर्टेन टाइम पर देते आए हैं। म्यूचुअल फंड गाइड में आज बात होगी हाइब्रिड फंड्स की। हमारे साथ है Finwise के Founder Prathiba Girish और साथ ही हमारे साथ हैं पर्सनल सीएफओ कंसल्टेंट के Founder Sushil Jain. Hybrid fund आ, आ, काफी ज्यादा पॉपुलर होते जा रहे हैं, स्पेशली जितनी अनसर्टेनिटी हम बाजार में देख रहे हैं उसके बाद निवेशकों का जो झुकाव है वो हाइब्रिड फंड की तरफ काफी ज्यादा है। पर उन लोगों के लिए जो कि शायद इससे वाकिफ नहीं है, प्रतिभा, हाइब्रिड फंड कैसे करते हैं काम?
हमने इतना बात किया कि एसेट एलोकेशन हमको करना चाहिए, रीबैलेंस करना चाहिए, और ये सब ऑटोमेटिकली करने वाला एक फंड है एसेट ये हाइब्रिड फंड्स। हाइब्रिड में भी काफी सारे कैटेगरीज हैं जहां पे आप इक्विटी और डेट दोनों में इन्वेस्ट करते हैं। 65% अगर इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स है तो उसका इक्विटी टैक्सेशन मिलेगा, मतलब लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स एक साल के अंदर। तो ये जो डायनामिक हाइब्रिड फंड्स, खास तौर पे बैलेंस एडवांटेज भी बोलते हैं उसको, ये बहुत अच्छे फंड्स है कि वो एक प्रेशर कुकर जैसा है कि अगर बहुत ज्यादा स्टीम है, बहुत मार्केट ऊपर है, तो इक्विटी का परसेंटेज अपने आप कम हो जाता है, आ, कम कर देते हैं, और आ, अगर रिवर्स है तो इक्विटी परसेंटेज ज्यादा बढ़ जाता है, 65 से भी ज्यादा हो सकता है। अब ये करने में एक बहुत बड़ा एडवांटेज है जो आप और हम नहीं कर सकते। अगर हमने इक्विटी और डेट रीबैलेंस करना चाहे तो टैक्स का, टैक्स का आउटफ्लो बहुत ज्यादा रहेगा और तीन साल के लिए डेट फंड को होल्ड करना है। ये सब अगर फंड लेवल में भी हो जाए तो एक आपका एक हेडेक कम हो जाता है और टैक्सेशन में भी बेनिफिट मिल जाता है, मिल जाता है, वॉलेटिलिटी बहुत कम हो जाता है। सो, दो तीन तरह के हैं। इक्विटी टैक्सेशन में भी डायनामिक हाइब्रिड फंड है, एग्रेसिव हाइब्रिड फंड है जो स्टैटिक रहता है जिसका 65-35 डेट और इक्विटी और डेट होता है, और डेट टैक्सेशन में भी मतलब इक्विटी का थोड़ा तड़का देके डेट वैसे भी फंड्स मिलते हैं। सो, हर एक रिक्वायरमेंट के लिए हाइब्रिड फंड्स है और मल्टी एसेट फंड्स तो है ही।
हम्म, तो एक्चुअली बहुत तरह के हाइब्रिड फंड है, पूरी की पूरी कैटेगरी है अपने आप में सुशील जी। तो जो इतने सारे कैटेगरी है किसी एक, मतलब इतने सारे फंड है अगर किसी एक कैटेगरी में, तो क्या कंफ्यूजिंग है एक निवेशक के लिए चूज करना कि उनके एपेटाइट के हिसाब से कौन सा फंड यहाँ पर सूट करता है? जैसे हम देख पा रहे हैं बैलेंस एडवांटेज फंड है, आर्बिट्राज है, अग्रेसिव हाइब्रिड है, कंजर्वेटिव हाइब्रिड है, बेसिकली हर कोई चीज, हर एक फ्लेवर मौजूद है हाइब्रिड कैटेगरी में। तो कोई स्पेसिफिक पैरामीटर के लिहाज से किसी इन्वेस्टर को इन फंड्स को चूज करना चाहिए?
हाँ जी बिल्कुल, इसमें जैसे आपकी रिस्क एपेटाइट देखिए कितना आप रिस्क ले सकते हैं, अगर आप कंजर्वेटिव है या मॉडरेट है और एग्रेसिव investors हैं, तो आप इसमें अगर कंजर्वेटिव है, आपको बैंक एफडी से ज़्यादा भी पैसा चाहिए, मार्केट में पार्टिसिपेशन भी करना चाह रहे हैं, but at the same time आप रिस्क भी नहीं लेना चाह रहे हैं, तो आप डेट हाइब्रिड फंड्स में जा सकते हैं, जहाँ की 20 से 25 परसेंट, तीस परसेंट तक आपका डेट इक्विटी का पार्ट होता है, मेजर इन्वेस्टमेंट्स में डेट का होता है। तो यहाँ बस एक चीज ध्यान रखने की है कि आपका जो टैक्सेशन होता है वो डेट का टैक्सेशन मिलता है, आपको तीन साल के लिए होल्ड करना पड़ता है। और अगर आप थोड़ा सा मॉडरेट हो और, और एग्रेसिव की तरफ जाना चाह रहे हो तो आप वहाँ पे एग्रेसिव हाइब्रिड फंड ले सकते हैं, जहाँ मेजोरिटी इन्वेस्टमेंट्स आपका इक्विटीज में होता है और फिर डेट का आपको बीस तीस परसेंट तक आपका डेट का इन्वेस्टमेंट्स होता है। तो इसमें जो ये वॉलेटिलिटी जो होती है मार्केट की, उसको ऑटोमेटिकली एडजस्ट करते रहते हैं फंड मैनेजर, जो कि एक इंडिविजुअल्स के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि मार्केट के अकॉर्डिंग वो अपने चेंजेस करे पोर्टफोलियो में। जो एसेट एलोकेशन है वो एकदम परफेक्टली यहाँ पे इन फंड में ऑटोमेटिकली होता है। तो अगर आप एक्टिव इन्वेस्टर नहीं हो, आप ध्यान नहीं रख सकते हो अपने पोर्टफोलियो का, तो लेट द मतलब फंड मैनेजर्स को ही एडजस्टमेंट करने के लिए दे दीजिए आप, और आप निष्फिक्र होके फंड को वॉच कर सकते हैं फिर।
यही तो खूबसूरती है म्यूचुअल फंड की कि हर किसी निवेशक के पसंद के लिहाज से हर एक कैटेगरी और एक हर एक फंड मौजूद है, हर एक स्टाइल मौजूद है। इसमें अब हाइब्रिड फंड में यूजुअली कितने सालों के लिए निवेश प्रतिभा किसी निवेशक के लिए सही Strategy रहती है, ये मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि क्या Strategy अपनाए किसी हाइब्रिड फंड में निवेश की।
कोई भी आई थिंक इक्विटी जहाँ पे ज्यादा है, जैसे आप इक्विटी फंड्स में निवेश करो तो कम से कम तीन से पांच साल का तो होना चाहिए। तीन साल हाइब्रिड फंड्स के लिए I think it's a good time horizon. वैसे तो आपका टैक्सेशन बेनिफिट तो एक साल में मिल जाएगा, क्योंकि वो फंड ही अपने आप में बैलेंस कर रहा है, तो आपको उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं। जो डाउन साइड है, डाउन साइड प्रोटेक्शन आपको मिल रहा है, मतलब डाउन साइड प्रोटेक्शन नहीं मिल रहा है, वॉलेटिलिटी कम हो जाता है, डाउन साइड कम गिरता है, थोड़ा कम उठेगा भी। तो तीन साल के लिए मिनिमम, मिनिमम तीन साल टू फाइव इयर्स ऑल्सो ये अच्छा फंड है और ये उन लोग के लिए बहुत अच्छा है जो अपने पोर्टफोलियो में बहुत ज्यादा वेरिएशंस नहीं देखना चाहते।
और सुशील जी, लगभग कितना एलोकेशन पोर्टफोलियो में होना चाहिए किसी हाइब्रिड फंड का, ये मैं आपसे समझना चाहती हूँ, कितना परसेंटेज रखें किसी हाइब्रिड फंड का?
देखिए, ये अगेन आप डिपेंड करेगा आपका फाइनेंशियल गोल्स क्या है, कितने दिन के लिए आपको वो चाहिए आपके पोर्टफोलियो में, और गोल स्पेसिफिक investment कर रहे हैं तो आपको ये चूज करना थोड़ा आसान हो जाता है। तो अगर आपका गोल नेक्स्ट अगेन तीन चार साल के अंदर आ रहा है तो वो आपको ग्रेजुअली आपको एग्रेसिव हाइब्रिड फंड में आके फिर कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड में शिफ्ट हो जाना चाहिए। सो वो उसके ऊपर आपका डिपेंड करेगा। अगर आप रफली गए हो तो अराउंड थर्टी परसेंट के आसपास आप रख सकते हो अगर आप कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हो तो एग्रेसिव हाइब्रिड फंड में, और अगर आप मॉडरेट हो तो फिफ्टी परसेंट तक भी जा सकते हैं अगर आपको इक्विटी का मार्केट का फ्लेवर भी लेना है और रिस्क भी कम लेना है तो। जी।
हम्म ओके, तो ये एक्सपोजर एसेट एलोकेशन के लिहाज से हाइब्रिड फंड में आपको कैसे निवेश करना है ये हमने समझा। और एंड में लास्ट में कुछ जोखिम Prathiba जो कि किसी हाइब्रिड फंड से जुड़े हुए हैं, क्योंकि फायदों की तो हमने बहुत बात की, बट कुछ डाउन साइड्स या रिस्क हाइब्रिड फंड से एसोसिएटेड जो हमें समझना है, निवेशकों को जानना जरूरी है।
नॉर्मली जब हम हाइब्रिड को देखते हैं तो हम इक्विटी कंपोनेंट देखते हैं और रिटर्न्स देखते हैं। डेट में भी रिस्क हो सकता है, जैसे अभी हाल ही में दो साल पहले हमने क्रेडिट रिस्क देखा था, तो ये बहुत जरूरी है जब आप इवेल्युएट कर रहे हो तो उसका डेट पोर्टफोलियो को भी इवेल्युएट करें कि वहां पे कौन से टाइप का डेट फंड्स है। आप हाइब्रिड में इसलिए जा रहे हो कि आपको ज्यादा रिस्क नहीं लेना है, वॉलेटिलिटी नहीं चाहिए, कैपिटल लॉस हो जाता है क्रेडिट रिस्क से, तो आपको पोर्टफोलियो का फैक्ट शीट मिलता है, उसमें से आप चेक कर सकते हो कि कौन से टाइप का डेट का पोर्टफोलियो है। और ये सबसे बड़ा जोखिम है मेरे हिसाब से कि आप सिर्फ इक्विटी पे कॉन्सेंट्रेट करते हो और डेट का पोर्टफोलियो देखते ही नहीं।
ओके, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने बताया जिसका ध्यान में रखने की जरूरत है जब आप हाइब्रिड फंड में निवेश करें। इक्विटी और डेट एलोकेशन दोनों को समझ के, जांच परख के आप एक अच्छा हाइब्रिड फंड अपने लिए चुन सकते हैं। बहुत धन्यवाद करेंगे Prathiba और सुशील जी, आप दोनों का हमारे साथ Money Guru में आज शामिल होने के लिए।